अच्छा, श्राद्ध में ये तो आपने बोला कि खीर का भोग लगाया जाता है कौवों को श्राद्ध में, ये तो सब जानते हैं, लेकिन इसके अलावा श्राद्ध पक्ष में ऐसा क्या किया जाए कि जिससे पितरों को शांति मिल सके?
जी जी। हम्म। देखिए, सबसे पहले तो मैंने जैसे कहा कि घर में पितृपद आपका डिस्टर्ब ना हो अकॉर्डिंग टू Vastu. बाकी तो देखिए तीन पीढ़ी तक बोला जाता है कि आप तीन पीढ़ी तक के श्राद्ध अगर करेंगे, जिस तिथि पे भी आपके पितृ का देहांत हुआ है उस टाइम पे आप अगर ब्राह्मण को बुला के सबसे बेस्ट दान जो कहा गया है ना, वो अन्नदान कहा गया है, किसी को खाना खिलाना। और उसमें भी जब पितृ को हम अवकार करते हैं ना उस टाइम पे, और उनको एज ए पितृ समझ के जब हम सर्व करते हैं पूरे मनोभाव से, ठीक है, तो वो कहीं ना कहीं तृप्त होते हैं।
हम्म।
तो आप तीन पीढ़ी का ना कर सको तो दो पीढ़ी, और ना कर सको तो कम से कम एक पीढ़ी का तो करना ही चाहिए। मैं समझ सकती हूँ कि अभी बहुत ही हेक्टिक स्केड्यूल होता है सभी का, बहुत ही हेक्टिक लाइफस्टाइल हो गई है। नहीं हो सकता है तो आप कहीं पे इसके बारे में दान भी लिखवा सकते हैं कि भाई चलो हो ही नहीं रहा है, कोई फॉरेन रह रहा है, तो कितने अनाथ आश्रम हैं हमारे यहाँ पर, कितने मंदिर हैं, आप वहाँ पे भी वो भोजन भोजन चलता ही रहता है, आप वहाँ पे लिखवा सकते हैं। राजभोग जिसे कहा जाता है, मंदिर में राजभोग के नाम से जाना जाता है, तो आप उस टाइम पे उनके नाम से एक राजभोग करवा सकते हैं।
तो इस श्राद्ध में ये एक एक्स्ट्रा चीज़ हम कर सकते हैं पितृ शांति के लिए।
हाँ हाँ, बिल्कुल कर सकते हैं। और मैं मैंने इसमें ग्रंथ में लिखा हुआ है कि हंड्रेड परसेंट देखो, पितृ जब तृप्त होते हैं ना, तो क्योंकि वही स्किल्स देते हैं, वही स्टेबिलिटी देते हैं हमको।